तो कल रॉक स्मैकडाउन पर रिटर्न आ गए थे एंड वो Roman reigns के फेस टू फेस भी गए थे। तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू के जो फैंस है वो इस मैच से बिल्कुल भी खुश नहीं है। तो अब आप कहोगे कि भाई ऐसा क्यों है? तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने यूट्यूब पर Roman Reigns and the Rock की जो वीडियो डाली थी उसके ऊपर नब्बे हजार लाइक्स है और भाई चार लाख से ज्यादा डिसलाइक्स है यहाँ पर। मतलब कि डब्ल्यू डब्ल्यू की मोस्ट डिसलाइक्ड वीडियो बन चुकी है ये। और भाई इतना तकड़ा वाला फैंस का गुस्सा निकल कर आ रहा है यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू के ऊपर के भाई तुमने ये क्या कर दिया है, हम कौन सा मैच चाहते थे और तुम हमें कौन सा मैच दे रहे हो। और ट्विटर पर कल तो we want Cody भाई नंबर वन ट्रेंडिंग में चल रहा था पूरे यूएसए के अंदर। और साथ ही साथ यूट्यूब के लाइव पर भी आप सभी लोग देख सकते हो कि सभी लोग कौन से वर्ड्स को स्पैम कर रहे थे, justice for Cody, we want Cody, मतलब कि ऐसे कमेंट्स यहाँ पर स्पैम हो रहे थे डब्ल्यू डब्ल्यू की लाइव।
थे। मत पर।
सच में यार लिटरली रॉक को लोग यहाँ पर बाइकआउट कर रहे हैं कि भाई इस बंदे को भगाओ यहाँ से, हमें तो Cody Rhodes versus Roman Reigns का ही मैच चाहिए Wrestlemania 40 के लिए। बाकी आप इस मैच को किस नजर से देखते हो, क्या ये मैच Cody Rhodes वाले मैच से बढ़िया होगा या फिर नहीं, बताना जरूर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। एंड अब Cody Rhodes की आगे डायरेक्शन क्या होने वाली है और साथ ही साथ क्यों डब्ल्यू डब्ल्यू ने Roman Reigns versus Cody Rhodes के मैच को ड्रॉप किया है, सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो स्वागत है आपका रेसल मस्ती के एपिसोड नंबर 21 में। तो जो भी नए बंदे हैं चैनल पर फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
में।
अबे साले।
I means video like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले बात करते हैं Cody Rhodes के बारे में। तो भाई लिटरली यार Cody Rhodes के लिए मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि भाई इस बंदे ने कंटिन्यूसली दो बार तो रॉयल रंबल जीती है और रॉयल रंबल जीतने के बाद भी उसका मैच उससे छीना जा चुका है। और आप यहाँ पर Cody Rhodes का फेस भी देख सकते हो, भाई इस बंदे का लिटरली दिल टूट गया था कल जब रॉक रिटर्न आए थे एंड वो गए थे Roman reigns के फेस टू फेस। बाकी यहाँ पर Roman reigns और The Rock के फैंस की तो भाई चांदी ही बन गई है इस मैच से। तो Cody Rhodes के पास अब सिर्फ एक ही रास्ता बचता है जो कि है कि वो चैलेंज करेंगे सेथ रॉलिंस को। एंड 99.9% Wrestlemania 40 के अंदर Cody Rhodes बनने वाले हैं न्यू वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन। अब बात करते हैं ब्रॉक लेसनर के बारे में, जो कि बहुत ज्यादा सैड न्यूज निकल कर आ रही है कि डब्ल्यू डब्ल्यू की जो सुपर कार्ड वाली गेम है उसमें से ब्रॉक लेसनर को रिमूव ही कर दिया है। And possibly W W two K twenty four के अंदर भी आपको ब्रॉक लेसनर बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलने वाले। अगर वो होंगे भी तो भाई ब्रॉक लेसनर की हाइप बिल्कुल नहीं बनाई जाएगी इस गेम के लिए। तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने ब्रॉक लेसनर का जो नाम है वो मिटाना शुरू कर दिया है अपनी कंपनी से। एंड अब मुझे पर्सनली ऐसा लगने लगा है, I know आप सभी को बुरा लगेगा, जैसे कि मुझे बताने में भी बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है कि भाई ब्रॉक लेसनर डन हो चुके हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ। एंड अब आपको फ्यूचर के अंदर ब्रॉक लेसनर नाम का कोई भी रेसलर नहीं देखने को मिलेगा डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर। अब बात करते हैं कि क्यों Cody Rhodes versus Roman Reigns के मैच को यहाँ पर साइड कर दिया और Roman Reigns वर्सेस रॉक के मैच को यहाँ पर बुक किया है Wrestlemania 40 के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने। तो आज से कुछ दिन पहले जब Cody Rhodes जीते थे रॉयल रंबल तो सबको ऐसा लग रहा था कि भाई Cody Rhodes Roman Reigns को ही चैलेंज करने वाले हैं।
लेकिन भाई सेम टाइम पर ऐसी न्यूज़ निकल कर आ रही थी सोर्सेज की तरफ से कि भाई Roman Reigns वर्सेस रॉक का मैच अभी भी प्लान के अंदर है और ये इसी साल ही होगा। एंड वो बात अब सच भी हो चुकी है। बाकी जैसे कि आपको पता ही होगा कि सीएम पंक इंजर्ड हो चुके हैं, सेथ रॉलिंस भी अपनी इंजरी को रिकवर कर रहे हैं, पता नहीं वो क्लियर होगी रेसलमेनिया तक या फिर नहीं, इसके बारे में कोई कंफर्म नहीं पता है। ब्रॉक लेसनर भी रिमूव हो चुके हैं रेसलमेनिया से। तो इन सबको देखते हुए यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ने कोडी रोड्स वाला जो प्लान है उसको ड्रॉप कर दिया एंड अब आपको रॉक वर्सेस Roman Reigns का मैच ही देखने को मिलेगा Wrestlemania 40 के अंदर। एंड आने वाली आठ तारीख को अभी प्रेस भी है डब्ल्यू डब्ल्यू की रेसलमेनिया के लिए, तो वहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू अनाउंसमेंट करेगी, इस मैच को ऑफिशियल कर देगी। तो भाई आप अपनी पेटियां बांध लो क्योंकि भाई स्टोरी लाइन के अंदर आपको पूरी की पूरी ब्लड लाइन ऐड होने वाली है एंड आपको पूरा फैमिली ड्रामा भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी आप किसकी साइड हो बताना जरूर मुझे इस मैच के अंदर, पीपल्स चैम्प की तरफ या फिर ट्राइबल चीफ की ओर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।